हलो दोस्तों कैसे हो आप सब लोग आसा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे और सुच्ट होंगे और अपनी पढ़ाई को सुचारू रूप से कर रहे होंगे दोस्तों तो दोस्तों हमारी क्लास है लगबख 14-15 हो शुकी है नंबर सिस्टम की 30-30 मिनट की वीडियो बनाके डाली है जिससे कि आप वासानी से क्लास को देख सके जई उन xi क्लास को ठीक से देख है तो आपका नंबर शिस्टम निपट गया दोस्तों तो बहुतनी तरीके से मैंने नंबर शिस्टम को लगबख पुरा करा दिया है आप जाये पिछली इतने भी वीडियो हैं दोस्तों देखें जाके बहुती महत्पूर्ण कोश्चन करा हैं जो डारेक्ट एक्जाम में आते हैं दोस्तों दोस्तों आपके लिए दो लाइन कहूंगा कभी-कभी होता है कुछ लोग डिमोटिवेट करते हैं तो उनके लिए मंजले लाख कटिन आय गुजर जाओंगा मंजले लाख कटिन आये गुजर जाओंगा होसला हार के बैठूंगा तो मर जाओंगा होसला हार के बैठूंगा तो मर जाओंगा चल रहे थे जो मेरे साथ कहां है वो लोग जो ये कहते तिकी रस्ते में भिखर जाओंगा दोस्तों तो एंड तक बने र दरसल सीरीज होती है AP AP सीरीज होती है उस पर कुछ कोश्चन बन सकते हैं आपके एक्जाम में आर्थमाटिक प्रोग्रेशन इसे कहते हैं इसका फुल फाम हो गया तो AP क्या होती है दरसल तो दोस्तो AP एक सीरीज ऐसी होती है जैसे मैंने यहाँ पर लिखा कोई अंक दो फिर चार फिर छह फिर आठ फिर दस फिर वारा ऐसी चलते-चलते दो-दो के अंतर में यह बराबर-बराबर संख्या हैं आंतर तक चली जा रहे हैं तो यह एक तरीके की सीरीज बन जाती है तो इस पर इस तरीके इस question पूछे जाते हैं दिये गए पदों का योग ज्याद कीजिए तो पद दे दे बहुत यानि संख्याओं की संख्या बहुत ज्याद होती है तो कहे देते हैं इनका योग ज्याद कीजिए तो आप exam में कैसे करेंगे आज वही सीखेंगे दोस्तो फिर उसके दीरी दीरे आगे बलते हुए अच्छे-च्य कोस्चन करेंगे और जो कोस्चन छूट गयते हैं उनको भी आज इंक्लूट कर लिया जाएगा दोस्तो 2, 4, 6, 8, 10, 12 तो दोस्तो ये होता है आपका पहला पद ठीक है और आगे वाले पद से पहला पद आगे वाले पद से पहले पद को यदि हम घटाएंगे यदि इसको माले A2 ये A1 है ये A2 है ये A3 पद है और ये A4 पद है ऐसी करते करते जो भी आपके पद आए है तो आपका जो a2-a1 होगा, वो आपका इसकलटू होगा a3-a2. फिर आगे a4-a3. तो ये पद जो हैं दोस्तों, ये आपसें बराबर होंगे. क्यों बराबर होंगे? क्योंकि इनका जो सार्व अंतर होता है, यानि आपस में यानि पास बाले दो पदों का जो अंतर होता है वो बराबर होता है दोस्तों कैसे यहां से आप देखें 4 से जब 2 घटाएंगे यानि A2 minus A बन करेंगे तो 4 से जब 2 घटाएंगे तब भी 2 बचेगा दोस्तों तब भी दो बचेगा, यहां देखेंगे A3-A2, यहनि तीसरे पद से दूसरे पद को खटाएंगे, तब भी दो बच रहा होगा आपको, तो तीसरा पद आपका 6 है और दूसरा पद 4 है, तब भी दोस्तो दो ही बच रहा है, यहां पर आप देखेंगे A3, A4-A3, यहनि पदो का अंतर और उससे बादवाले पदो का अंतर, यहनि कुल मला के किरमानुसरा जो अंतर वो बरावर होना चाहिए, यहनि A2-A7 है, तो यह बरावर होगा A3-A2 के, यहनि A4-A3 है, तो बरावर होगा A5-A4 के, तो कुल मला के जो अंतर है, यहनि डिफरेंस है, हमेसा बर प्रावर होगा इससे यह कह सकते हैं कि यह एपी होगी यह तो इस पर आ जाता है योग कहते थे इतने पदों का योग्यात कीजिए यानि अभी यहां पर पहला दुसरा तीसरा चौथा पाचमा छटा साथ मा आठमा नमा दसमा कुछ भी होगा तो पंदरा हम लिखके निकाल सक तो उसका फार्मला होता है नॉर्मली ए प्लस एन मैनस बन इंटू डी इस फार्मले से आप कोई भी पद निकाल सकते हैं कोई भी पद निकाल सकते हैं दोस्तों जैसे अभी मैंने कहा पंदरमा पद ग्याद कीजिए इस सीरीज का पंदरहवा पद ग्याद कीजिए तो आप कैसे निकालेंगे, यानि T 15, N की जगे 15 रख देंगे, वस A मतलब आपका पहला पद हो गया, A का मतलब होता है पहला पद, यानि 2, और N तो पता ही है, 15 से 1 गया, तो बचे 14, और D, Difference, कितना है, हर पद में देखो, तो यहां से हम निकालेंगे, 2 फलस, और यहां पर डिफरेंस कितना दोका है, 14 दूरी कितने हो गए, 28 हो गए, 28 दो कितने हो गए, तो उस तो 30 हो गए, यानि हम कह सकते हैं, इस सीरीज का पंदर्मा पद कितना होगा, 30 होगा, एक कुस्टन और करते हैं, चलो, आप निकालिए, 16 पद निकालिए, ठीक है, 16 पद, बैसे तो हमें पता है, 32 होगा, तो हम फॉर्मले को चेक कर लेते हैं, तो इन की जगह 16 पद रख देंगे, तो एक की जगह कितना आ जाएगा, हमारा पहला पद होता है, तो एक का मतलब हो गया, पहला पद, तो एक का मतलब कितना हो गया, तो बच्चे के 15 है, तो 15 लूनी 32 दो 32, यानि हम बिल्कुल ठीक जा रहे हैं, हमारा formula सही काम कर रहा है यहां तक बात होगी कि अब पद का इसे ग्याद करेंगे तो पद ऐसे ग्याद कर लेंगे कोई भी पद अगर सीरीज का गाइब है यानि इसका आप हजार भावी पद ग्याद करें तब भी हम कर लेंगे इस formula से इसमें लगा के tn n मतलब जो पद ग्याद करना हो इसकल्टू a हो गया आपका पहला पद पहला पद आपका 2 है और n माइनस बन करके यानि n यानि 15 से एक गया तो बचा है यहाँ पद दिखो 14 बचा तो n से 1 कर देते हैं माइनस फिट d इसको ऐसे लिख सकते हैं a plus a plus n माइनस बन into d लिख सकते हैं ठीक है तो ये आपका हो गया अंतिमपद इसे हम लिख सकते हैं l तो यहाँ से एक और फार्मुला बन गया n माइनस टू a प्लस ऐल अब ये आपका हो गया sum sum का फार्मुला हो गया तो इस फार्मुले के इस फारूमले के वेस्ट होंगे दोस्तों तो इस फारूमले के पहुशने तक मैंने आपको इतना समझा दिया अब इस फारूमले का यूज देख लेते हैं कैसे करेंगे ठीक है तो मैं यहाँ पर एक कोश्चन लूँ दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, मालिया, छे अंकों की इना 6 संख्याओं की एक सीरीज है, एपी है, कौन सी एपी सीरीज है, तो उसका सम ज्याद कीजिए, उसका योग ज्याद कीजिए, योग के लिए आप क्या करेंगे, हम यहाँ पर पता है, अंतिम, अंतिम पद अल हो गया, और प्रिथम पद यदि यहाँ पर ए हो गया, ठी छे पद हैं. बाइ टू. तो A कितना ओगे आपका? तो A हमने देखा 2 हो गया. आब L कितना है? A हो गया 2. आब L कितना है, 12. निला 20 होता है. आध़ होता है अंतिम पद. तो यहांपर निकाला, 2, 3, 6 होगे यहाँपर, और 3 गुणा, यहांपर कितने होगे 14. तो आप कितनी भी बड़ी सीरी जोगी तो आप उसको इस फार्मले को लगा के सॉल्व कर लेंगे आराम से घर पा रहे होंगे इतना उतार लेंगे फिर मैं अच्छा सा यह कोश्चन कराता हूं बहुत ही बहतरीन सा इतना उतार लेंगे दोस्तु कर दो यह तर लेंगे दोस्तों आगे बढ़ते बहतरीन से करते हैं कुछ तुम भूश्ट अब करे दो भूश्ट करते हैं को रहे हैं खाब खुरक कोश्चिन करेंगे यहां पर में कोश्चिन एक लूँ कुश्चिन यहां पर एक लूँ एक दो तीन चार ढडडडडडडडडडडडड़ साथ ता रबसुआथ साथ पततक साथ तक साथ तक सीरीज है कॉन सी है जब दोनों यहनु संख्याओं का जो अंतर है यहनु 2 में से 1 गया तब भी एक आ रहा है 3 में से 2 गया तब भी एक आ रहा है 4 में से 3 गया यानि AP यानि डिफ्रेस जो है एक ही आ रहा है सभी पदों में तो कुल मलागे कह सकते हैं एक AP है तो फार्मुले लग जाएंगे AP ये, question एदी मैं यहाँ पर 2 लेलू 2 हो गया 4 हो गया, 6 हो गया 8 हो गया, ये भी 60 तक series है तुमारी question एदी मैं 3 लेलू यहाँ पर 1 लेलू, 3 लेलू 4 लेलू 1 लेलू, 3 लेलू, 5 लेलू यानि सभी विसम संख्याओं का योग लेलू यहाँ पर, 5 हो गया, 7 हो गया तो ये भी मतलब, मैं लिख लूँ 61 तक, 61 तक तो कैसे ग्याद करेंगे दोस्तों तो आप वही फार्मुलल लेल लेलेंगे, जो मैंने आपको बताया, क्या बताया था SN यानि योग बराबर कितना फार्मुला होता है NY2 NY2 और A पिलस L बस, यह वाला फार्मुला लगा दे न फटाफट आपका आंसर आजाएगा इसे यूज करेंगे, जब यूज करते जाएगे तो बहुती सौट हो जाएगा बहुती सौट में हो जाएगा आपका आंसर सौट, देखो यहाँ से पहला पत क्या है आपका पहला पत एक है और अंतिपद कितना है अंतिपद कितना है, साथ है और A प्लस L, अंतिपद साथ है और N यहाँ पर कितना है, यहनि N होगी आपकी पदो की संख्या पदो की संख्या तो N होगी यहाँ पर पदो की संख्या तो N कैसे ग्याद करेंगे अब कभी कभी होता है पदो की संख्या नहीं निकाल मिलती है यहाँ पर तो आप कहे देंगे 1, 2, 3, 4, 60 तक गिंती जा रही है यहाँ पर भी आप जहां तक निकाल लेंगे कॉश्चन कुछ ज़्यादा अंतर की हो जाते ही तो पदोगी संख्या निकाल नहीं मिलती है, तो पदोगी संख्या के लिए एक normal सा formula आता आपका पदोगी संख्या and निकालनी हो तो क्या करना है, अंतिम पतसे पहला पद जो है minus कर देना है और difference से उसे भाग कर देना है plus 1 कर देना है वस यहाँ पर पड़ा पड़ा आपके पदों की संख्या निकलाएगी और पदों की संख्या यहाँ पर रखें और a plus l यहाँ पर दे ही रखा है और आप योग ज्यात कर सकते हैं n बराबर क्या होगा फिर n यहाँ से निकालें तो दोस्तों कितना हो जाएगा n बराबर यहाँ बराबर हो जाएगा 60 minus 1 यानि अंतिपद में से प्रिधमपद minus और difference कितना होगा 2 से 1 गया बचा 1 दोस्तों difference है और फिर गोड़े में मैंने यानि पिलस में कितना बताया था पिलस में 1 तो यहाँ से 60 से 1 जाएगा तो जाएगा कितना 69 और 69 में 1 जुड़ दिया कितने होगा 60 बैसे भी हमें पता था इसमें 60 पद है और बैसे भी हमने formula से निकाल लिया इसमें 60 पद है यह हो जाएगा आपका 30 और 30 हो जाएगा यह हो जाएगा 61 तो 30 गुणे 61 यह आपका हो जाएगा दोस्तो योग तो 3 एकम 3 और 3 छक कितने होते हैं 18 तो यहाँ पर 1830 आपका योग आ जाएगा दोस्तो सीधा सीधा इससी तरीके से दूसरा वाला कोस्चन आप करके देखेंगे यह तो कोस्चन बन का सॉलीशन हो गया ठीक है कोस्चन बन का सॉलीशन हो गया ठीक है इससी तरीके से कोस्चन नमपर 2 है उसका सॉलीशन करके देखें फटा-फट आंसर देंगे कि आप कमेंट वोक्स में दोस्तों कमेंट वोक्स में फटा पड़ आंसर देंगी तो दूसरा वाला कोश्चन कैसे होगा फिर कि मैंने आप से बताया सबसे पहले क्या गयात करेंगे एक निकालना होगा और यह भी पता होना चाहिए और यह बहुत हो थीक है तो कोश्चन नमपर दो का सॉल्यूशन करते हैं कैसे होगा प्रधंपत कितना है दो अब पदों की संक्या फटा पट निकाल लेते हावा में ही कर लेंगे ल माइनस अंति मेंसे पहला गया गया तो दो का अंतर है चार मेंसे दो गया दो का अंतर है और पलस एक कर देंगे यहां पर देखा कितने हो गए अठावन मतलब 29 दूनिय होते हैं 28 29 पलस 1 बराबर हो जाएगा आपका 30 यानि 30 पत कुल निकलकर आ जागे यह यह पदों संक्या 30 है तो ऐसन यानि डारेक्ट फर्मुड लगा देंगे ऐसन वाला यानि 30 पद है तो 30 बटे 2 डारेक्ट फर्मुड लगाएंगे 30 बटे 2 पहला पद कितना है 2 और अंतिम पद कितना है 60 तो यहां से निकल कर आएगा यहां से तो आ जाएगा 15 थूनी 30 होते फिर यहां से 930 निकलकर आपका योग आ गया तो दोस्तों आपको तन्हको निकल रहा होगा कैसे योग निकल रहा है ईससे यह यहां इसे द साट को दो से भाग करेंगे और एक जोड़ेंगे बस फटाफट जब आप जितनी ज्यादा प्रेक्टिस करते जाएंगे दोस्तों क्या होता है ना वहीं आपका सौर्ट में आंसर आने लगता है आगे सागे स्टेप सौब करने लगते हैं तो प्रेक्टिस होना ज़रूरी है इसका हम सम करना है ठीक है तो 31 बटे 2 पर्थम पत कितना है 1 और अंतिम पत कितना है 61 पर्थम पत कितना है 61 पर यहाँ पर आंसर आजाएगा आपका 361 आंसर आजाएगा दोस्तो तो दोस्तो फटा पर उतार लीजिए और समझिये कैसे कोश्चन सोल्व हो रहे हैं यह कोश्चन ठीका घिक है इस ठीका सौलूशन हो गया इतना कोश्चन दो कि एक दू कोश्चन और कराएंगे जोड़के फिर चलते हैं अपने बहतरीन कोश्चनों पर और और प्रेक्टिस करवा देते हैं और आजाए आपके एक्जाम में कोश्चन और यहीं मैं ले लूँ छे के पिर्थम अठारा गुड़जों का ही योग ज्याद किजिए गुड़ज मतलब मल्टिपल योग ज्याद करें ठीक है भी यह तो क्या है भी लगा देंगे फार्मलों जो बताएं आपको ठीक है तो 6 के पिर्थम अठारा गुड़ज क्या होंगे यानि पहली देखी जाए तो सीरीज क्या बन जाएगी पहले सीरीज बनाते हैं इसे शे कम शे आटारा, शे याठारा, ऐसे करते करते पृर्थम आठारा कुल डॉटारे ऐतारा चक्कन कृतने हो जाएंगे पाद प्रिधम पृर्थम चल गया तो ऀकसे आठे कितनी है डिफरेंस का 12 से 6 गया बचे 6 और प्लस 1 कर देंगे बस पदोगी संख्या निकलाएगी दोस्तो तो कितनी होगी यहां से संख्या पटाबट ग्याद कर लेंगे कई तरीके होते हैं दोस्तों कोश्चन सॉल करके और तरीका भी बताऊंगा 108 माइनस 6 तो 102 बचे और 6 प्लस 1 चे कम 6 बचे 4 यहाँ पर और 4 तो 42 से 6 तो 42 और प्लस 1 यानि 67 और एक कितनी हो गए 68 क्या इतने ही पद है इसमें कहीं पहीं मिस्टेक होगी क्या पदोगी तो संख्या दीए यार पदोगी संख्या क्यों निकालना है देखो पदोगी संख्या कितनी है 18 18 जब गुड़ो जाएं तो दोस्तों पदोगी संख्या निकालना क्या वशक्ता है तो एन के वराबर कितना हो जाएगा एन वराबर हो जाएगा 18 ठीक है एन वराबर कितना हो जाएगा पटे दो अब दो से इसको भाग करें दोने मठारा और 114 गी नौ से गुणा करवा लें दोस्तों आप तो इस तरीके से आपके कुशन सॉल्व हो रहे हैं जैसे ही आपकी सम का फार्मुला मिलब सम करने को आ जाए और सीरीज कैसी हो एपी हो तो फटा-फटा आप इस तरीके स किर्मानुसार संख्या है तो किर्मानुसार संख्या हो का योग डारेट क्या हो जाता है तो इनका योग बहुत ही इजी होता है दोस्तों क्या करते अंतिम संख्या जो है बीस उसमें जोड़ देंगे एक जोड़ के गुणा कर देंगे बीस एक इकिस तो बीस गुणा एकिस 18 आगया फिर 108 आगया तो इस तरीके सा आपके questions solve हो रहे हूँगे दोस्तों यह इतना हो गया फिर आगए बरते हैं दोस्तों और देखते हैं को को तो मुझे लगता है योग से कोई भी उसन आ जाएगा तो आप कर देंगे योग से कोई भी कोश्चन आएगा तो आप कर पा रहे होंगे दोस्तो अब आप वहत्रीन कोश्चन देखते हैं दोस्तो तेन किरमागत तीन किरमागत सम संख्याओं का योग तीन किरमागत सम संख्याओं का योग कितना है? 24 है तो बीच वाली संख्याग याद कीजिए तीन किरमागत संख्याओं का योग 24 है तो बीच वाली संख्या ग्याद कीजिए दोस्तो बीच वाली संख्या ग्यात कीजिए वैसे तो मैं बताओं आपको जैसे हम बेसीकली क्लासों में सीखते हैं तो कैसे सीखते हैं दोस्तो देखो तीन कृमागा संख्याक बात हो रही तो माल लिए एक X है तो जाहिर सी बात उसके बाद ही होगी बिल्कुल दूसरी संख्या उसकी तो x प्लस 1 ओजाएगा फिर उसके भी बाद ओगी तो x प्लús 2 हो जाएगा इनि एक एक के अंतर से होगी जिब 300 किरमाग़ संख्या होंगी ठीक है उनका योग बताया कि उनका योग कितना है 24 है तो इनका योग हमने कर लिया x प्लस 1 इस कल्टू कितने हो गए 24, यह योग कर लिए हमने, X कितने हो गए, 1, 2, 3, 3 X हो जाते हैं, और 1, 2, 3 यह हो गए, और 24, यह बनगी आपकी समीकरण, तो 3X बराबर, 3 उदर गए, तो 24 से क्या हो चा, 24 से 3 गया, तो बचे, दोस्तो, 21, तो X सी वेल्यू यहाँ पर कितने हो गए 3, सत्य, 21, यह नि एक सी वेल्यू जब 7 आ गई, तो एक संख्या कितने होगी, 7, और 8, और तीसरी संख्या कितने होगी, 7, और 2, 9, यह नि 7, 8, और 9, तीन ऐसी संख्या है, जिनका यह कितना है, 24 है दोस्तो, 24 है, क्या आप यही अप्रोच, एक्जाम में अपनाएंगे, तो संख्यां का योग, तो 24 को क्या करेंगे, 24 को कर देंगे, दोस्तो, 3 से भाग, तो बीच वाली संख्या ही निकल कर आएगी, जब आपकी, विसम संख्या की बात होगी, ठीक है, तीन क्रमागत समसंख्याओं का योग, ठीक है, समसंख्याओं का योग कितना है, 24 है, तो बीच वाली संख्याओं कीजिए, तो तीन, अच्छा, समसंख्याओं की बात कर रहा है, तो तीन, अच्छा, समसंख्याओं की बात कर रहा है, तो तीन, अच्छा, संख्याओं की बात क ग्यापक किजिए, यानी तीसरी संख्या में किजिए, तो आइसे भी आप से पूछ सकता है. जब आप डारिक्ट देखेंगे, जितनी संख्या हैं, पूछे होंगी. तक तो डारिक्ट दीаменहाता जिए है, उनसे 24 को हमने डिबाइट कर दिया, तो आगे 8 या आगे बीच वाली संख्या तो जाहिर सी बात है 8 के बाद वाली संख्या क्या होगी जब समसंख्या की बात होगी 9 क्या होगी बिसमसंख्या होगी 10 ही होगी फिर यहाँ पर 7 क्या होगी बिसमसंख्या होगी याने 6 ही होगी फिर तो 6, 8 और 10 ये 3 क्रिमागत संख्या है जिनका योग कितना है? 24 है दोस्तों तो इस तरीके से आप निकालेंगे और question देखते दोस्तों यदि 24 की जगए यदि 24 की जगए थोड़ा सा change कर दे दोस्तों 80 है ठीक है? 3 क्रिमागत संख्याओं का योग कितना है? सबसे छोटी संख्या क्या होगी? 3 क्रिमागत संख्याओं का योग 80 है तो बताइए छोटी संख्या क्या होगी? यहाँ पर वीचवारी बहूलिए तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी? अब बनाए question वहते हैं तरीके से पांच किर्मागत सम संख्याओं का योग असी है तो सबसे छोटी संख्या ग्यात कीजिए तो आपकी अप्रोच क्या होगी दोश्टों स्टॉल्ब करने की संख्या को निकालना है तो असी को दे देंगे पा से भा संख्या के बात वह देंगे तो निकल अब सभी समसंख्या है तो यह आपकी पांस किरवागर समसंख्या है जिनका योग कितना है असी है तो दोस्तो आपसे पूछा है सबसे छोटी संख्या ग्यात कीजिए तो आपको इनमें नहीं पता कौन से सबसे छोटी संख्या होगी तो यहाँ पर आपका कितना आंसर हो जाएगा आंसर आपका हो जाएगा दोस्तो वारा है आंसर आपका कितना हो जाएगा दोस्तो